हूँ। बिड लिस्ट ऑफ़ बिड है ना? कल हम लोगों ने प्रोडक्ट को अकॉर्डिंग टू मैच किया था और हम लोगों ने उसको छोड़ दिया था अप्रूवल के लिए। कल अप्रूवल तो मिला था, पर वो टेंडर मुझे फिर भी नहीं दिख रहा था, क्योंकि मैंने बोला था इसको टाइम कितना लगता है? सिक्स आवर्स लगता है, मैक्सिमम बोला। अभी कभी कभी ये छह घंटे के जगह पे एक दिन भी जाता है कभी कभी यदि जेम का सर्वर में कोई प्रॉब्लम रहा तो। कल मुझे वो टेंडर मिल रहा था यहाँ पे सर्च करने से, टेंडर ही नहीं मिल रहा था। आज टेंडर भी मिलेगा और पार्टिसिपेट भी कर पाएँगे। देखो अभी भी नहीं मिल रहा है। <clears throat> क्यों नहीं मिल रहा है बताओ अभी? कैटलॉग तब इसका डाल दिया हूँ कल, फिर भी ये टेंडर डाल रहा हूँ, फिर भी नहीं मिल रहा है। क्या रीजन है इसका?
आईडी
सर इसमें कैटेगरी सेलेक्टेड है अभी आपके।
वो कैटेगरी सेलेक्ट नहीं कर किया आपने।
बराबर। हाँ अभी कल एस एम तो क्या था कैटेगरी इसका टेंडर का?
राइस मिल क्या था?
राइस मिल नहीं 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 राइस और था कुछ, क्या लिया था क्या आपके अकॉर्डिंगली?
नहीं सर कुछ और था पता नहीं।
बेडशीट
बेड बेडशीट था।
हाँ बेडशीट बेडशीट।
बेडशीट लिया था, हाँ बेडशीट। तो मुझे अभी देखो कल कैटेगरी नहीं था, आज यहाँ पे बेडशीट का कैटेगरी आ जाएगा, ये वाला था लीलन वाला, बराबर।
Yes sir.
अब देखो आ गया ना कैटेगरी, अब कैटेगरी आ गया तो टेंडर भी दिखना चालू हो गया। अब हम इसमें पार्टिसिपेट कर पाएँगे, पार्टिसिपेट हो गया। अब यहाँ पे कैटलॉग आ गया, सिलेक्ट कैटलॉग। अभी कैटलॉग भी दिखेगा मुझे, क्यों दिखेगा? क्योंकि उस कैटेगरी में प्रॉपर मैच करके हमने डाला था। दूसरा कैटलॉग दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा है। जो कैटलॉग मैंने डाला था वही दिख रहा है, देखो, क्योंकि हमने प्रॉपर मैच किया था, जैसा था वैसा स्पेसिफिकेशन में डाला था कल। तो देखो मुझे यहाँ पे दिखना, एक भी मिस्टेक आपका यहाँ पे वो दिखेगा नहीं प्रोडक्ट। अब मैं इसको चूज कर सकता हूँ, चूज this catalogue, आ गया सब डिटेल्स, इसको एनक्रिप्ट एंड सेव हो गया, कंटिन्यू। अब यहाँ पे ऑफर प्राइस डालेंगे, क्या ऑफर प्राइस मैं आपका वहाँ पे मेरा ऑफर प्राइस कितना था? पंद्रह सौ, बराबर है ना? एमआरपी कितना है? तीन हजार चार सौ। देख लो और एक बार, और एक बार दिखाता हूँ, देखो चेंज कैटलॉग कितना है एमआरपी? तीन हजार चार सौ। ऑफर प्राइस मैंने क्या कितना डाला है? पंद्रह सौ। ये मेरा प्राइस है जब हम लोगों ने कल कैटलॉग पब्लिश किया था। आज हम अभी ये रेट से मुझे कोई मतलब नहीं है। कब? बीड में, बीड में अपना रेट डाल सकते हैं, तीन हजार चार सौ तक डाल सकते हैं, यहाँ तक एमआरपी तक। इसमें कोई दस परसेंट डिस्काउंट देने की जरूरत नहीं है। यहाँ तक आप रेट डाल सकते हो, इसके ऊपर भी डाल सकते हो, डालने के लिए यहाँ मना नहीं करेगा। आप यहाँ पे छह लाख भी डाल सकते हो।
कोई मना नहीं करेगा, पर आप टेक्निकल में डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, क्योंकि एज ए रूल एमआरपी से ऊपर कोई भी रेट आप नहीं डाल सकते। तो यहाँ पे आप अपना रेट डालो, पंद्रह सौ से यहाँ पे कोई मतलब नहीं, सिर्फ़ एमआरपी से ऊपर नहीं होना चाहिए। ये प्रोडक्ट में जीएसटी पूछ रहा है तो जीएसटी कितना परसेंट है? अठारह परसेंट। कैश चार्जेस है क्या? तो नहीं है, ज़ीरो हो गया। अब यहाँ पे आएगा व्यू टोटल प्राइस। हम टेंडर कितने भर रहे हैं? दो लाख बहत्तर हज़ार में। क्यों? एक का प्राइस चौंतीस सौ है, आठ क्वांटिटी है, थर्टी तीन हज़ार चार सौ इंटू आठ, ट्वेंटी सेवन थाउज़ेंड में भर रहे हैं, सॉरी। ठीक है, व्यू टोटल प्राइस तो दो लाख सेवेंटी टू थाउज़ेंड भर रहे हैं, इसमें से four one four nine GST amount है, इसमें इंक्लूड है, जीएसटी अलग नहीं है। दो सत्ताईस हज़ार में चार हज़ार एक सौ पचास रुपये आपका जीएसटी इंक्लूड है। प्रोसीड। ये हमेशा नहीं आएगा, ये नहीं भी आ सकता है, तो आपका जीएसटी यहाँ पे जो भी प्राइस डालोगे वो जीएसटी इंक्लूड होगा। Encrypt and save, okay, price हो गया, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करोगे, बाकी का डिटेल्स बताया हूँ। अभी देखो इसमें सर्विस बिड में अपने को यस का ऑप्शन आ रहा था कल के क्लास में, आज यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट डिसेबल आ रहा है, यहाँ पे हम यस कर ही नहीं सकते। क्यों नहीं कर पा रहे? क्योंकि मैं प्रोडक्ट को एज ए रीसेलर ऑफ़र कर रहा हूँ। मैं प्रोडक्ट को यदि ओईएम ऑफ़र करता था तो यस का ऑप्शन हमारे लिए एनेबल आता था, इसीलिए मुझे यहाँ पे डिसेबल ही आ रहा है। मतलब हम एमएसएमई का सर्टिफिकेट का या एमएसएमई का कोई बेनिफिट नहीं ले पाएँगे, बाय डिफ़ॉल्ट नो आ रहा है। समझ में आ गया? शिव प्रसाद सर बोलिए।
तो सर ये जब रीसेलर के रूप में हम इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं सर तो ओईएम ऑथराइजेशन सर्टिफिकेट कैसे अपलोड करेंगे फिर?
मांगा है तो देना पड़ेगा, आप जो भी कंपनी का प्रोडक्ट दे रहे हो उसका ऑथराइजेशन लो सर्टिफिकेट और अपलोड करो। रेनू मैडम।
सर मुझे एक चीज क्लियर करना है, जैसे आपने बोला ना कि अगर हम मोर देन एमआरपी डालते हैं प्राइस, ठीक है, तो हम टेक्निकली डिस्क्वालीफाई हो जाएँगे, बट टेक्निकली डिस्क्वालीफाई कैसे होंगे?
हाँ। हाँ। टेक्निकल नहीं, फाइनेंस में डिस्क्वालीफाई हो जाओ।
हाँ, क्योंकि फाइनेंस में हमसे लोअर कोई डाल सकता है।
हाँ, फाइनेंस में आपसे यदि किसी ने लोअर भी डाला तो भी आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। आप एल वन होने के बाद भी आपको ऑर्डर नहीं मिलेगा,
अच्छा अच्छा, ओ क्यों?
क्योंकि आप एमआरपी से ऊपर कोट किए हो।
मतलब अगर कोई एल नहीं सर, अगर एल वन डिक्लेयर हो जाता है तो ऑटोमेटिकली ऑर्डर तो उसी को जाएगा ना।
एल वन आपको एल वन होने के बाद भी आपका ऑर्डर नहीं जाएगा, एल टू का ऑर्डर चला जाएगा, आपको एल वन में डिस्क्वालीफाई घोषित कर देगा,
अच्छा, ये जैम चेक करता है क्या?
जेम करेगा ना मैडम,
ओके ओके, ठीक है सर, ये केस।
ऑटोमेटिकली एल टू को चला जाएगा। हाँ, इसीलिए एमआरपी के नीचे कभी भी कोट करोगे।
अच्छा अच्छा, ओके।
पारस सर।
ओके सर।
सर इसमें तीन चीज ही मांगा है कोई कोई ऑथोराइजेशन सर्टिफिकेट डाल देंगे दूसरा जो दस पेज का जो लेटर होगा बिड का वो एक डाल देंगे और तीसरा कंप्लायंस वो बीओक्यू स्पेसिफिकेशन में स्पेसिफिकेशन का जो दो पेज होगा वो एक डाल देंगे तो हो गया ना इसका खत्म।
हम्म हम्म। हाँ हो गया ना। आज सर तीसरा दिन है, टेंडर खत्म हो चुका, फिर भी आप लोग डॉक्यूमेंट्स में ही फंसे हो तो बड़ा मुश्किल है।
हम्म। नहीं सर समझ गए बट ये पक्का करना है अभी।
हाँ कंफर्म कर रहे हो तो ठीक है। ललित सर।
सर हम लोग अभी बिडिंग जो कल रह गई थी वही बिड डाल देना अभी।
हाँ कल जो बीड हम लोगों ने अधूरा छोड़ दिया था उसको आज कंप्लीट किया।
अच्छा ठीक ठीक सर वो थोड़ा सा लेट हो गया था ना इसलिए। ठीक है सर।
हाँ क्लियर है, समझ में आ गया? इसके आगे का तो चीजें आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो ये हो गया प्रोडक्ट बिड डालने का। बंच होता तो सबका डालते और एक एक चूज करते, बस वो बंच में हो जाता।